नमस्कार दोस्तों, हिंदो धार्मे ग्रंथों में वर्णन है, असली वैश्नव भक्त वही है, जो अपनी जिंदगी में आ रहे है दुखों को भगवान की मर्जी जान अपना लें, तो वहीं जोति शास्त्र में बताया गया है कि हमारे जीवन के आसपास हो रही छोटी- देती हैं, ये घटनाई किसी वस्तु, जीवजन्तु से जुड़ी होती हैं, जैनवरों से जुड़ी घटनाई हमें हमारे भविश में होने वाले उतार चड़ावों के बारे में संकेत करती हैं, इनी घटनाओं में से एक है घर में चूहा का बच्चे को जन्म देना, घर मे वैसा भी होता है कि घर में चूहा बच्चों को जन्म दिता है। बता दे इसके बारे में भी जोतिश शास्त्र में बताया गया है। तो दोस्तों, आज एम इस वीडियो में आपको बताएंगे घर में चूहे का बच्चों को जन्म देने का संकेत है। तो आईए जानते हैं जोतिश्य शास्त्र के अनुसार यदि किसी व्यक्ति के घर में चूहा बच्चा दे तो ये जल्द ही आपको संतान प्राप्ति के संकेत माने जाते हैं इसके लाबा घर में चूहे का बच्चा देने का एक मतलब ये भी माना जाता है कि आपकी संतान पर आने वाला किसी प्रकार का संकट या आचुका कोई संकट धूर होगा जोतिश शास्त के अनुसार अगर चूहे ने आपके घर में बच्चे को जन्म दिया है तो ये संकेत है कि आपका कोई काम जो लंबे समय से रुका है वो जल्द ही पूरा होने वाला है बता दें चूहे को भगवान गणीश की सवारी माना जाता है और भगवान गणीश के साथ इनकी भी पूजा की जाती है घर में चूहे का बच्चा देना ये दर्शाता है कि आप पर भगवान गणीश की करपा बनी होई है और आपके सबी कार बिना किसी परिशानी के पूर्ण होंगे जो तिशो शास्थ के अनुसार घर में चूहे का बच्च देना परिवारिक सोख प्राप्त होने का प्रतीक है इसकार्थ है कि यदि आपके घर में परिवारिक कलेश होते हैं तो ये जल्द ही खत्म हो जाएंगे और आपके परिवार जनों की बीच मदुर्त आएगी तो वहीं अगर घर में चूहा मर जाए तो ये इस बात का संकेत है कि घर में कोई बीमार पढ़ने वाला था या घर में किसी किमित्यू के संकेत थे जिसे श्री गणेश के वहान ने अपने उपर लेकर घर के सदस्यों को सुरक्षित कर लिया है तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें कुंडली टीवी डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइक ओन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद